को टच पे मिल जाती है, जैसे मैं टच करूँगा तो ये ऑन हो जाएगी और जैसे मैं फिर से प्रेस करूँगा तो ये ऑफ हो जाती है। और उसी के नीचे आपको हिडन वाइपर भी देखने को मिल जाएगा। एग्जॉस्ट नोट कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है आपको इसमें। स्पोर्ट फील है, बहुत ही बढ़िया एग्जॉस्ट नोट मिल रहा है आपको इसमें। Hello everyone, welcome back to the channel. So गाड़ी आप देख रहे होंगे, लग्जरी गाड़ी आपको दिख रही होगी और ये गाड़ी जो है वो है range rover sport. और आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा walk around review of this car. तो गाइस बाहर चलते हैं और वॉक अराउंड रिव्यू स्टार्ट करते हैं इसका। So let's get started. So guys this is Range Rover Sport. So आप देख सकते हो यार फ्रंट से कितनी बढ़िया लुक इसकी आई हुई है। का हम वॉक अराउंड रिव्यू करेंगे तो वॉक अराउंड फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। फ्रंट में आपको कुछ इस तरह से range rover की कुछ इस तरह से आपको थ्री डी एम्बलम देखने को मिल जाएगा। और हेडलाइट की बात करेंगे तो हेडलाइट आपको कुछ इस तरह से मिल रही है, बहुत ही बढ़िया अपीलिंग लुक में बनाई गई है। एंड यहाँ पे डीआरएल की आप शेप देखो यार कितनी बढ़िया बना दी गई है। और जो अभी 23 मॉडल आया उसमें बिल्कुल स्लीक सी डीआरएल आपको देखने को मिल जाती है। देन उसी के बाद यहाँ पे बात करेंगे फ्रंट ग्रिल की, तो फ्रंट ग्रिल आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी। लैंड रोवर की आपको यहाँ पे बैजिंग देखने को मिल जाती है। उसके नीचे यहाँ पे देखोगे तो यार फ्रंट बम्पर काफ़ी स्पोर्टियस आपको देखने को मिल जाता है। ग्रिल कुछ इस तरह से मिलती है। एंड यहाँ पे आपको फ्रंट में चार पार्किंग सेंसर भी देखने को मिल जाएंगे। की बात करेंगे इसकी तो, तो की कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको लैंड रोवर की बैजिंग यहाँ पे मिल जाएगी। पीछे आपको यहाँ पे कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं, lock unlock, boot open and follow me headlamp का भी यहाँ पे फीचर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको विजिबल लाइंस देखने को मिल जाती हैं, काफ़ी अच्छी लगती हैं। और बोनेट में यहाँ पे आपको range rover की बैजिंग के साथ यहाँ पे भी कुछ इस तरह से आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है और अपीलिंग लुक देता है गाड़ी को। तो इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे तो इसमें इंजन आपको मिल रहा है three litre inline six cylinder. Windscreen आपको फ्रंट में कुछ इस तरह से मिल जाती है। ऑटोमेटिक वाइपर यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और उसी के साथ लाइट्स की बात करेंगे तो लाइट भी आपको ऑटोमेटिक में देखने को मिलेगी। ऊपर देखोगे तो यहाँ पे आपको एडैस के फीचर भी मिल जाते हैं और उसका सेंसर यहाँ पे दिया गया है। सो काफ़ी अच्छे इसमें आपको फीचर्स मिल रहे हैं, top of the line features मिलेंगे performance wise and luxury wise. यहाँ पे साइड में आप देखोगे तो साइड में कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है, अपीलिंग लुक देता है गाड़ी को। साइज़ की बात करेंगे तो टायर आपको इसमें मैसिव टायर मिल रहा है, जो कि है two fifty five, fifty five, R twenty. तो ट्वेंटी इंचज़ के आपको इसमें व्हील देखने को मिल जाते हैं। एलॉय व्हील का स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा है, मिनिमल बनाया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। सेंटर में आपको लैंड रोवर की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। बहुत ही बढ़िया साइड प्रोफाइल बनाई गई है इसकी। ओ आर वी एम आपको कुछ इस तरह से मिल जाएंगे, काफ़ी बड़े ओ आर वी एम देखने को मिल रहे हैं इसमें। यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाएगा और कुछ इस तरह से विजिबिलिटी मिल जाती है इससे। साइड कवरेज देगी रियर का, तो काफ़ी अच्छे ओ आर वी एम लगे मेरे को इसमें।
एंड यहाँ पे आपको डोर हैंडल में कुछ इस तरह से की इंसर्ट यहाँ पे अंदर हो जाएगी और आपको ऑटोमेटिक सेंसर के साथ ही ये ओपनिंग देखने को मिल जाती है इसमें। ये डायमेंशंस की बात करेंगे तो हाइट इसमें मिल रही है 1.82 मीटर्स, लेंथ 4.94 मीटर्स, विड्थ इसमें आपको मिल जाती है 2.2 मीटर्स की, व्हील बेस इसमें आपको मिल जाता है 2.99 मीटर्स का। ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें 216 mm की देखने को मिल जाती है। सो यहाँ से आप देखोगे लुक्स तो यहाँ पे पियानो ब्लैक की फिनिश आपको देखने को मिलती है जो कि काफ़ी अच्छी लगती है, प्रीमियम लुक देती है गाड़ी को। रियर में आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे भी आपको डिफॉगर लाइंस देखने को मिल जाती है इस ग्लास में। फ्यूल लिड ओपनर भी आपको इस साइड देखने को मिल जाता है। सो अभी रियर से बात कर लेते हैं तो रियर से कुछ इस तरह से गाड़ी की लुक्स आ जाती हैं, बहुत ही बढ़िया लुक आती है, मैसिव लुक आती है गाड़ी की। रियर में आपको यहाँ पे range rover की बैजिंग देखने को मिल जाएगी, उसी के नीचे आपकी नंबर प्लेट लग जाती है एंड लैंड रोवर की बैजिंग, स्पोर्ट की बैजिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। रियर टेल लाइट कुछ इस तरह से मिलेगी एलईडी में। पिक्चर काफ़ी अच्छा लगा मेरे को इसमें, जो कि यहाँ पे एक्सटेंड करता है। नीचे आप देखोगे तो यार स्पोर्टी आपको बम्पर देखने को मिल जाता है इसमें, डुअल एग्जॉस्ट मिल रहा है इसमें और यहाँ पे चार पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाते हैं। एंड कलर थीम की बात करें, कलर थीम काफ़ी अच्छी चूज़ की गई है, प्रीमियम कलर्स मिलेंगे इसमें आपको। यहाँ पे आपको Reflector मिल जाता है दोनों साइड, रियर पार्किंग आपको कैमरा यहाँ पे देखने को मिल जाता है इसमें, स्पॉइलर देखने को मिल जाता है और उसी के नीचे आपको हिडन वाइपर भी देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आपको डिफॉगर लाइन देखने को मिल जाती है जो कि यहाँ पे भी आपको मिलेगी और इस ग्लास में भी देखने को मिल जाती है। एक्सटीरियर से बात हो गई है, अभी इंटीरियर में चल जाते हैं तो रियर में पहले जाएंगे तो ओपनिंग करने पर कुछ इस तरह से आपको स्पेस देखने को मिल जाती है। एंट्री करने में कोई भी परेशानी नहीं आएगी आपको इसमें। यहाँ पे आप देखोगे तो सॉफ्ट लेदर आपको देखने को मिल जाता है, सॉफ्ट टच मटीरियल हर जगह यूज़ किया गया है। Lock unlock fit and finish तो आपको सुपीरियर देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे स्पीकर सिस्टम की बात करेंगे तो वो आपको इसमें मेरिडियन के मिल, देखने को मिल जाएंगे जो कि काफ़ी अच्छा है। क्वालिटी वाइज बहुत ही बढ़िया स्पीकर दिए गए हैं इसमें। यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर भी देखने को मिल जाता है। एंड रियर सीट्स कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेंगी। सिटिंग कंफर्ट काफ़ी अच्छा मिलेगा आपको इसमें, प्रीमियम फील होगा आपको इसमें। रेस्ट आपको इसमें तीन मिल जाते हैं देखने को, लेकिन सेंटर हेडरेस्ट जो है वो आपको अटैच्ड ही मिल जाएगा, बाकी आप एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। यहाँ पे आपको विंडो के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। सो यहाँ पे प्रीमियमनेस देखो तो आपको हर जगह प्रीमियमनेस दिखेगी गाड़ी की। सो लेग रूम की बात करेंगे तो लेग रूम काफ़ी अच्छा मिल रहा है। फ्रंट सीट मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्ट है, मेरी हाइट है 5'10, तो उस हिसाब से रियर में आप देखो तो स्पेस काफ़ी अच्छी मिल रही है। मैगजीन होल्डर मिल जाता है जो कि इस टाइप में खुलता है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करेंगे तो अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। सो हेडरूम की बात करेंगे तो हेडरूम कुछ इतना आपको देखने को मिल जाएगा। तो मेरी हाइट है 5'10, उस हिसाब से हेडरूम अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाता है इसमें। सो स्पेस वाइज आपको कोई भी परेशानी नहीं आने वाली है। बाकी बात की जाए तो रिक्लाइन एंगल भी आप चेंज कर सकते हो, उसके लिए यहाँ पे नीचे आपको हुक देखने को मिल जाता है, तो उसको जैसे आप पुल करोगे तो कुछ इस तरह से आपको रिक्लाइन एंगल दो लेवल पे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे सेंटर में बात करेंगे तो कुछ या इतनी आपको स्पेस देखने को मिल जाएगी। आर्मरेस्ट आपको यहाँ पे मिल जाती है। सो इसको ओपन करेंगे कुछ इस तरह से आपको मैसिव आपको आर्मरेस्ट देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको कप होल्डर मिल जाएंगे दो, और उसी के साथ यहाँ पे प्रेस करोगे तो कुछ इस तरह से स्पेस आपको देखने को मिल जाती है। सो बहुत ही प्यारा लगा मुझे ये एंड लग्जरी फील देता आपको। इसको क्लोज कर लेंगे। सेंटर की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको एसी वेंट मिल जाएंगे, जिसका लेवल आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। उसी के साथ नीचे आप देखोगे तो नीचे आपको फास्ट चार्जिंग के टाइप सी पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। 12 वोल्ट का सॉकेट यहाँ पे मिल जाएगा और उसी के नीचे यहाँ पे आप देखोगे तो पावर सप्लाई का सॉकेट देखने को मिल जाता है। ये 230 वोल्ट का, तो काफ़ी अच्छा ये मेरे को लगा। इसमें आप अपने लैपटॉप वगैरह चार्ज कर सकते हो। और आपको सॉफ्ट क्लोजिंग के साथ ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाते हैं, कोट हुक मिल जाएगा, आपको ट्विटर देखने को मिल जाता है और उसी के साथ लाइट। तो लाइट का मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको, यहाँ पे भी सेम आपको कोट हुक मिल रहा है और उसी के साथ यहाँ पे ग्रैब हैंडल सॉफ्ट क्लोजिंग के साथ आ जाता है। यहाँ पे आपको ट्विटर मिल जाएगा और ये आप लाइट जो देखोगे कैबिन लाइट, ये आपको टच पे मिल जाती है। जैसे मैं टच करूँगा तो ये ऑन हो जाएगी और जैसे मैं फिर से प्रेस करूँगा तो ये ऑफ हो जाती है। सो ये चीज़ देखो यार, प्रीमियमनेस मेंटेन करके रखती है। सो रियर से फ्रंट की लुक देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाती है। ऊपर आपको पैनोरामिक sunroof देखने को मिलेगा, जिसको मैं ओपन कर दूंगा आगे जाके। सो अभी आगे चलते हैं और बाकी बात करते हैं। ड्राइवर साइड एसेस कर लेते हैं तो ओपन कर लेते हैं इसको। ओपन करने में कुछ इस तरह से व्यू देखने को मिल जाएगा आपको। यहाँ पे डोर कुछ इस तरह से मिल जाता है। सॉफ्ट लेदर हर जगह यूज़ किया गया जो कि काफ़ी अच्छा है। डुअल टोन में आपको यहाँ पे इंटीरियर देखने को मिल रहे हैं जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। ईडीएन के आपको स्पीकर सिस्टम इसमें मिल रहा है। यहाँ पे आपको मेमोरी फंक्शन मिल जाता है इसमें। ऊपर यहाँ पे बात करोगे तो यहाँ पे आपको टच कंट्रोल देखने को मिलेगा। ऑल विंडोज़ के कंट्रोल यहाँ पे आ जाते हैं। कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे बॉटल होल्डर देखने को मिलेगा और स्पेस काफ़ी ज़्यादा दी जाती है इसमें। सो यहाँ पे आपको स्कफ प्लेट दिख जाती है range rover की। सीट्स कुछ इस तरह से देखने को मिलती हैं तो काफ़ी अच्छी आपको लग्जरी एंड कंफर्ट प्रोवाइड करेगी ये सीट्स। लेदरेट मटेरियल काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है इसमें। एडजस्टमेंट की बात करेंगे तो एडजस्टमेंट आपको इसमें हर लेवल की मिल जाती है एंड इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट के साथ आती है। सो एंटर करने पे कुछ इस तरह से आपको कैबिन व्यू देखने को मिल जाता है, बहुत ही बढ़िया लगता है। क्लीन बिल्कुल आपको इंटीरियर देखने को मिल जाता है, क्लीन कैबिन मिलेगा इसमें। यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच मटेरियल देखने को मिल जाता है। सेंटर में आपको सेंटर यहाँ पे सबवूफर देखने को मिलेगा। स्टीयरिंग आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है, लेदरेट स्टीयरिंग मिल रहा है, काफ़ी अच्छा लगा मेरे को ये। डिज़ाइनिंग इसमें बात करेंगे तो डिज़ाइनिंग मिनिमल डिज़ाइन के साथ आता है। बीच में आपको range rover की बैजिंग देखने को मिल जाती है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल कुछ इस तरह से मिल जाते हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं। और ऑन करने पे देखेंगे कि ये कैसे इल्यूमिनेट करते हैं। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की बात करेंगे तो स्टीयरिंग एडजस्टमेंट आप यहाँ इस नॉब से कर सकते हो। तो इसको जैसे हम ऐसे एडजस्ट करेंगे तो ये आप टेलीस्कोपिक एंड टिल्ट आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हो।
सो, कुछ इस तरह से आपको स्टीयरिंग एडजस्टमेंट इसमें मिल जाएगी। राइट साइड नॉब इसमें आपको मिल जाता है वाइपर्स के, और वाइपर आपको ऑटोमेटिक वाइपर्स देखने को मिल जाते हैं। आपको इसमें लाइट्स के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं एंड ऑटोमेटिक लाइट्स भी आपको इसमें मिल रही हैं। बीइंग ऑटोमेटिक इसमें आपको पेडल शिफ्टर्स भी देखने को मिल जाते हैं, प्लस यहाँ पे है, यहाँ पे माइनस। इंटीरियर्स की बात करने से पहले इसमें आपको एडास के फीचर में देखने को मिल जाते हैं, अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल आ जाएगा उसमें, लेन असिस्ट जैसे फीचर देखने को मिल जाते हैं, और भी फीचर्स देखने को मिल जाएंगे आपको इसमें। सेंटर कंसोल की बात करने से पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको मिरर देखने को मिल जाएगा, लाइट भी मिल जाती है, काफ़ी अच्छी लाइट यहाँ पे दी गई है। लेफ्ट साइड आप देखोगे तो लेफ्ट साइड भी आपको यहाँ पे मिरर प्लस लाइट देखने को मिल जाती है। सेंटर में आपको बेजल लेस यहाँ पे I R V M देखने को मिल जाता है, ऑटो डिमिंग के साथ आता है। और sunroof की बात करेंगे तो sunroof आपको इसमें पैनोरामिक sunroof मिल रही है, जिसको ओपन हम यहाँ से कर लेंगे तो यहाँ से कुछ इस तरह से ओपन हो जाती है। सबसे पहले तो ब्लाइंड पीछे जाएगा और आप देख सकते हो यार कितना बढ़िया व्यू आ जाता है यहाँ से। सो ये ओपन हो गया एंड sunroof कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है, बिल्कुल स्लो स्लो करके ओपन होगा ये। सो फुल ओपनिंग कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाती है इसमें। यहाँ पे आपको बग कंट्रोल के लिए नेट यहाँ पे लगाई गई है कि बग वगैरह एंटर नहीं हो। सो काफ़ी अच्छा लगा मेरे को, इसकी ओपनिंग काफ़ी अच्छी लगी। यहाँ पे इसको क्लोज़ कर लेंगे अभी, तो क्लोज़ करने पे भी आपको यहाँ पे बटन ही प्रेस करना पड़ेगा और ये क्लोज़ हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से क्लोज़ हो गया एंड ब्लाइंड भी क्लोज़ कर लेते हैं अभी। सो ये क्लोज़ हो गया है। कुछ इस तरह से आपको मैंने ओपनिंग एंड क्लोजिंग इसकी दिखा दी। सेंटर में यहाँ पे आपको कप होल्डर देखने को मिल जाएंगे और कुछ इस तरह से यहाँ पे आप क्लोज एंड ओपन यहाँ पे कर सकते हो इसके लिड को। गियर नॉब आपको कुछ इस तरह से मिल जाएगा, छोटा सा गियर नॉब लगाया है जो काफ़ी अच्छा लगता है, अपीलिंग लुक देता है ये। यहाँ पे आपको कंट्रोल ये दिख रहे होंगे, ये कंट्रोल आपको traction control on off, hill assist वगैरह वो सब आपको ऑन ऑफ करने के यहाँ पे मिल जाएंगे। इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक मिल जाती है। सेंटर आर्मरेस्ट कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगी। सो इसको ओपन कर लेते हैं, सॉफ्ट ओपनिंग के साथ आती है एंड यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से स्पेस देखने को मिल जाती है। दो पोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, माइक्रो एसडी पोर्ट मिल जाता है, यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाएगा और ये सिगरेट लाइटर आपको देखने को मिल जाता है। सो ये ओपन करना है तो ये भी आप ओपन कर सकते हो और नीचे आपको कुछ इस तरह से आपको स्पेस देखने को मिल जाती है। तो आपको मैं दिखा देता हूँ, तो डेप्थ आपको इतनी मिलने वाली है इसमें और ये आपको कूल्ड में देखने को मिल जाता है, जिसके लेवल यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो। सो इसको क्लोज कर लेंगे। सो यहाँ पे ग्लव बॉक्स की बात कर लेते हैं। ग्लव बॉक्स आपको ओपन करने के लिए यहाँ पे स्विच दिया गया है, तो यहाँ पे जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये सॉफ्ट ओपनिंग के साथ ओपन हो जाता है। बीच में आपको लाइट भी देखने को मिल जाती है और आपको स्पेस काफ़ी अच्छी स्पेस मिलने वाली है इसमें। तो इसको अभी क्लोज़ कर लेंगे एंड यहाँ पे जो ये पैनल है यहाँ पे भी आप अपना सामान रख सकते हो। सो इसको ओपन करने के लिए ऊपर वाली एरो यहाँ पे प्रेस करनी है ओपन जैसे कर लिया मैंने और यहाँ पे कुछ इस तरह से आप सामान यहाँ पे रख सकते हो। सो इसको भी क्लोज कर लेते हैं। एंड सॉफ्ट टच यार मटेरियल काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है इसमें। इंटर कंसोल की बात करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको देखने को मिल जाता है, जिसका पावर बटन यहाँ पे सो यहाँ पे पावर बटन प्रेस करोगे तो ऑफ हो जाएगा एंड स्क्रीन भी आपको अंदर जाते हुए देखने को मिल जाती है। सो जैसे ऑन करेंगे तो ये थोड़ी सी बाहर आ जाती है, तो वो चीज़ काफ़ी अच्छी लगी। तो कुछ इस तरह से आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है, जिसमें फीचर फुल लोडेड आपको यहाँ पे फीचर्स के साथ ये देखने को मिल जाता है। नेविगेशन आ जाता है, मीडिया, फ़ोन एंड यहाँ पे फीचर्स आपको एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। फ़ोन कनेक्ट आप आराम से कर सकते हो, वायरलेस आपको मिलेगा, वैले मोड भी आ जाता है, वेब ब्राउज़र आप नेट भी चला सकते हो यहाँ पे, और बाकी सभी फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। सो यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको डिस्प्ले मिल रही है। नीचे आप देखोगे तो नीचे आपको सेटिंग्स आपको मिल जाती हैं। यहाँ पे सीट्स, क्लाइमेट कंट्रोल वगैरह आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। व्हीकल की सेटिंग आपने करनी है तो व्हीकल की सेटिंग भी आप यहाँ पे कर सकते हो। Driving mode and terrain mode आप यहाँ से चेंज कर पाओगे। सो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी लगी, ये डायल भी काफ़ी अच्छे लगे मुझे इसके। तो सेटिंग में जाओगे तो सेटिंग में डिस्प्ले, क्लाइमेट वगैरह आप सब कुछ इसमें सेट कर सकते हो। सो सब कुछ आपको टच कंट्रोल के साथ ही देखने को मिल जाता है। सो अभी इसको ऑन करके देख लेते हैं। तो ऑन करने पे कुछ इस तरह से आपको एनिमेशन शो करता है यहाँ पे। एंड राइट साइड आपको इसमें टैकोमीटर देखने को मिल जाता है, बीच में आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर बता देगा, लेफ्ट साइड स्पीडोमीटर देखने को मिलेगा, नीचे आपको फ्यूल गेज देखने को मिल जाती है, राइट साइड इंजन टेम्परेचर, ऊपर आपको टेलटेल लाइट्स मिल जाएगी, ऊपर यहाँ पे हर जगह आपको टेलटेल लाइट्स देखने को मिल जाती हैं। टाइम का आपको यहाँ पे शो कर देता है, आपको ओडोमीटर मिल जाता है, यहाँ पे डेट देखने को मिल जाती है। सो कुछ इस तरह से आपको एनिमेशन शो करता है। यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर काफ़ी अच्छा दिया गया है इसमें। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल आपको कुछ इस तरह से लाइटिंग आ जाती है, जो कि मैंने पहले आपको बता तो दिया था यहाँ पे स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल है, लेकिन लाइट्स के साथ बहुत ही प्यारा लगता है ये। लेफ्ट साइड आपको यहाँ पे फीचर मिल जाते हैं मीडिया के, एंड राइट साइड आपको इसमें क्रूज कंट्रोल जैसे एंड एडास के लेन असिस्ट वाले कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। सेंटर कंसोल मैंने आपको बताया था कि कैसा देखने को मिल जाता है, तो बहुत ही प्यारा लगता है ये। क्लाइमेट कंट्रोल आपको यहाँ पे चेंज करने को मिल जाता है। तो ये नॉब मेरे को काफ़ी अच्छे लगे। सो ऑन कुछ इस तरह से हो जाती है ये। तो इंजन की नॉइस आपको ज़्यादा नहीं आती है कैबिन में, कैबिन बिल्कुल आपको क्वाइट कैबिन देखने को मिल जाता है। सेंटर में आप देखोगे तो ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। मैप कैमरा हम ऑन करके देख लेते हैं तो कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी मेरे को इसमें। और पार्किंग सेंसर आप ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हो, और उसी के साथ कंट्रोल कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे, जो कि मैंने आपके साथ सभी चीज़ें डिस्कस कर ली हुई हैं। अभी तो ये ऑन किया तो ऑन करने पे कुछ इस तरह से आपको मिल जाता है ये देखने को। एंड एग्जॉस्ट नोट काफ़ी अच्छा मिलता है आपको। ये आवाज़ आप सुन लो यार, बहुत ही प्यारा एग्जॉस्ट नोट मिल रहा है इसमें। एग्जॉस्ट नोट कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है आपको इसमें। स्पोर्ट फील है, बहुत ही बढ़िया एग्जॉस्ट नोट मिल रहा है आपको इसमें। सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो Range Rover SPORT की। सो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.